तो गाइस यहाँ पे हम आ गए हैं किसमें, एंड्रॉयड स्टूडियो में अपनी। और यहाँ पे यहाँ तक हम क्या कर चुके थे, कलर एक्टिविटी की फ्रेगमेंट बना चुके थे, फैमिली की फ्रेगमेंट बना चुके थे, नंबर की एंड फ्रेजेस के फ्रेगमेंट बना चुके थे। और जो Layout में था हमारा क्या है, एक्टिविटी कैटेगरी हमने एक अलग बनाया था और कोई चीज़ हमारी नहीं है। तो गाइस जिन लोगों को थोड़ा सा हो सकता है यहाँ पे कुछ कोडिंग में प्रॉब्लम आई हो या फिर कुछ और प्रॉब्लम हुई हो, तो मैं उनके लिए एक अलग से कोड दे रहा हूँ। तो जिसको प्रॉब्लम आ रही हो, मैंने गाइज यहाँ तक का अपडेटेड ऐप यहाँ मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक में दे दिया है, आप वहां से डाउनलोड करके देख सकते हो। ये क्या है, अपडेटेड ऐप है। तो और चाहो आप तो डाउनलोड करे बिना सिंपल इसमें ऐप में जाके ऑनलाइन ही यहाँ पे सोर्स में जाके यहाँ पे फिर आपको किस में जाना है, ऐप में miwok में जाके यहाँ पे आपको क्या है, सारी एक्टिविटीज मिल जाएंगी। Colour activity, colour fragment, colour activity और फ्रेगमेंट, मेन एक्टिविटी मिल जाएगी, number activity, fragment, phrase activity उसकी फ्रेगमेंट, फिर वर्ड फाइल और वर्ड अडेप्टर, राइट। तो जैसे अगर आपको खाली नंबर एक्टिविटी देखनी है, आप सिंपल यहीं से जो है जो कोड है यहाँ से ही डायरेक्ट क्या कर सकते हो, देख सकते हो और कॉपी पेस्ट कर सकते हो अगर करना है तो। तो ये तो हो गई गाइज ये। अगर किसी को प्रॉब्लम आ रही हो तो मैंने यहाँ तक का जितने हमने चेंजेस करे हैं अभी तक उसकी मैंने फाइल यहाँ पे अपलोड कर दिया, आप लोग लिंक में जाके आराम से देख सकते हो गाइस। अब गाइस हम क्या करेंगे, थोड़े से मेजर चेंजेस करने वाले हैं अपने ऐप के अंदर, जिससे हमारा क्या होगा, जिससे हमारी अब क्या हो, अभी तक सिर्फ हमने फ्रेगमेंट्स अटैच करी हैं Layout से। अब क्या करेंगे, हम चेंज करेंगे हल्के हल्के Layout को ही अपने, कि ताकि वो क्या हो, चेंज हो जाए। तो उसके लिए सबसे पहले Layout अगर हम चेंज करेंगे तो कहाँ पे करेंगे, एग्जैक्टली मेन में ही करेंगे सबसे पहले, राइट, क्योंकि हमारा सबसे मेन Layout है वो कौन सा है, मेन वाला। और मेन वाला क्यों करेंगे गाइस मेनली, क्योंकि जो हमारा मेन Layout है वही सब सारी कैटेगरीज को कनेक्ट कर रहा था, राइट। तो सबसे पहले तो इसी में देख लेते हैं कि हमें क्या चेंजेस करने हैं। तो सबसे पहले तो गाइस जितने भी यहाँ पे हमारा क्या लिखा हुआ है, यहाँ पे जितने टेक्स्ट व्यूज हैं, जितने भी यहाँ पे व्यूज या कुछ भी लिखा हुआ है फ्रेम का, ये ये हमें सब क्या करना है, डिलीट करना है गाइस, क्योंकि इसकी हमें अब जरूरत नहीं है। और इसकी जगह हम अब क्या लिखेंगे, हमें हमने अपने कस्टम वाले ऐप में भी देखा था कि किस चीज की जरूरत थी हमें। तो गाइस हमें अब यहाँ पे क्या लिखना है, एक व्यू पेजर की फाइल लिखनी थी, राइट। हमने अपने कस्टम वाले ऐप में भी देखा था कि हमें किसकी चाहिए, व्यू पेजर की फाइल। तो यहाँ पे हम डायरेक्ट क्या टाइप कर सकता हूँ, या तो आप व्यू पेजर टाइप करके देख लेना, क्योंकि गाइस कुछ पुराने वर्जन में हो सकता है ना आए और कुछ में नए में भी ना आए। तो मेरे में भी नहीं आ रहा, तो मैं सिंपल क्या कर देता हूँ, यहाँ पे क्या है एंड्रॉइड सपोर्ट करके पूरे ही टाइप कर लेते हैं। तो यहाँ पे हमने सपोर्ट यहाँ पे लिखा जैसी, ये क्या आ गया हमारे पास अलग अलग ऑप्शन आ गए हैं गाइस। तो मैंने यहाँ पे सपोर्ट लिख दिया एंड किस चीज़ का सपोर्ट चाहिए हमें, और यहाँ पे आप देख सकते हो हमारा जो जैसे मैंने we type करा, यहाँ पे क्या आ गया, हमारे अलग अलग जितने भी वी फोर टाइप के जितने भी क्या होते हैं हमारे पास ऑप्शंस होते हैं, सपोर्ट होते हैं, वो सब आ गए। और गाइस सपोर्ट ये बेसिकली क्या होते हैं कि कौन कौन से अलग अलग क्या है फंक्शनैलिटीज है जो हमारा कौन सा एंड्रॉइड सपोर्ट करता है, फ्रेमवर्क सपोर्ट करता है हमें क्या अलग अलग फंक्शनैलिटी ऐड करने के लिए। बेसिकली वो ये गाइस और कुछ नहीं है। तो मैं सिंपली यहाँ पे व्यू पेजर वाला है जो इसको मैं सिलेक्ट कर लिया और यहाँ पे आप देख सकते हो यहाँ पे ये आ गया है। तो इसका मैंने क्लोजिंग टैग भी बंद कर दिया गाइस। अब इसमें क्या दे देते हैं हम, थोड़ी सी वैल्यूज दे देते हैं इसकी। तो पहले तो गाइस इसकी एक आईडी दे देता हूँ मैं, क्योंकि हमें इसको कहीं ना कहीं कॉल तो करना पड़ेगा, राइट। तो मैंने इसकी क्या आईडी दे दी, व्यू पेजर। इसके बाद और क्या क्या चीज़ देनी होगी हमें वो देख लेते हैं गाइस। और जैसे हम उसमें विड्थ एंड हाइट देते हैं अपने लीनियर Layout में, ऐसी इसके भी क्या देना पड़ेगा गाइस, विड्थ एंड हाइट देनी पड़ती है। मैच पेरेंट कर देते हैं गाइस इसमें एंड हाइट दे देते हैं गाइस इसमें मैच पेरेंट। तो यहाँ पे हमारी क्या हो गई, दो जो फील्ड्स थी गाइस यहाँ पे हो गई हमारी पूरी। फिर गाइस मैंने यहाँ पे गलती से वेट दे दिया था विड्थ की जगह, तो यहाँ पे क्या हो गया हमारा, मैंने इसे विड्थ को सही कर दिया है एट्रीब्यूट को, और इसको यहाँ पे क्या कर देते हैं ऊपर ही कॉपी पेस्ट करेंगे। तो गाइस आप देख सकते हो अब जो हमारी इसमें कोई एरर नहीं आ रही है, हमारी क्या जो एक्टिविटी मेन फाइल है वो तो पूरी हो चुकी है। अब जो हमारा एक Layout था, क्योंकि अब हमें जो फ्रंट वाला मेन वाला था जहाँ पे नंबर एक्टिविटी या और सारी एक्टिविटीज थी वो तो अब हमारी नहीं आएंगी, number activity, family activity, phrase activity and colour activity जो मेन वाला पेज आ रहा था। अब क्या आ रहा है हमारा दूसरा पेज आएगा गाइस। अब सिंपल सीधा कहाँ से शुरू होगी, हमारी एक्टिविटीज से ही शुरू होगी। तो उस चीज को कैसे फेच करेंगे, जैसे हमने कैसे करा था एरे अडेप्टर से फेच करा था, राइट। क्या वर्ड्स फेच करे थे, किसके थ्रू, वर्ड्स एरे अडेप्टर के थ्रू, मतलब एक कस्टम एरे अडेप्टर बनाया था। तो अब हमें क्या बनाना है, मैंने आपको क्या बनाया था बताया था, अब हमें क्या बनाना है, व्यू पेज बनाना है, व्यू पेजर सॉरी, और व्यू पेजर एक Fragment Adapter बनाना है कस्टम वाला। तो उसे देख लेते हैं गाइज अब कैसे करेंगे। तो गाइज अब हमें क्या बनाना है, एक अडेप्टर बनाना है। तो सिंपली मैं यहाँ पे जो हमारी ये वाली कॉम डॉट एग्जाम्पल डॉट जो हमारा पैकेज नेम होता है जावा के अंदर जाके इस पे राइट क्लिक करके मैं न्यू में जावा क्लास बनाऊंगा एक कौन सी, कैटेगरी अडेप्टर के नाम से, कैटेगरी अडेप्टर। तो गाइज यहाँ पे हमारी नई फाइल क्रिएट हो गई है कैटेगरी अडेप्टर। तो आप यहाँ पे देख सकते हो पैकेज नेम में क्या आया है हमारा miwok, और जो क्लास आई है वो क्या आई है, पब्लिक क्लास कैटेगरी अडेप्टर। तो बेसिकली हमने कैटेगरी अडेप्टर क्यों यूज करा है, ताकि हमें कस्टम क्या बना सकें, Fragment Adapter बना सकें, जिससे हमारा व्यू पेज, व्यू पेजर जो था, जो, जो हमारा फ्रैगमेंट को क्या करता है, शो करता है गाइस, वो बना सकें हम, उसे क्या कर सकें, इन्फ्लेट कर सकें व्यू को। अब गाइस हमें इसमें कौन सी चीज की क्या चाहिए, हमें प्रॉपर्टीज चाहिए, Fragment Adapter चाहिए, राइट। तो मैं इस पे क्या कर सकता हूँ, सिंपल एक्सटेंड कर सकता हूँ, क्या इनहेरिट कर सकते हैं हम, क्या फ्रैगमेंट पेजर अडेप्टर की प्रॉपर्टीज। तो यहाँ पे मैं लिख देता हूँ फ्रैगमेंट पेजर अडेप्टर। तो गाइस यहाँ पे क्या आ गया हमारा फ्रैगमेंट पेजर अडेप्टर आ गया, और मैंने इसे जैसे ही क्लिक करा यहाँ पे क्या आ गई हमारा, इसने सपोर्ट आप देख सकते हो एक इंपोर्ट फाइल ऐड हो गई किसकी, फ्रैगमेंट पेजर अडेप्टर की। तो फ्रैगमेंट पेजर अडेप्टर की फाइल कैसे ऐड हो गई है, वो इसलिए हो गई गाइस कि उसने उसकी लाइब्रेरी हमारे उसमें ऐड कर दी। अब यहाँ पे क्या आ रहा है, एक एरर आ रहा है। अब मैं अगर देखूं इसमें क्या आ रहा है, class method can be declared, implement method abstract get item and fragment. ये बेसिकली ये कह रहा है कि यहाँ पे कुछ डिक्लेयर नहीं है, हमें क्या करना है, मेथड्स इसके इंप्लीमेंट करना है। तो जैसे ही मैं क्या करूंगा, मैंने इस पे क्लिक करा, ठीक है, रिजॉल्व, रिजॉल्व वाली उस पर इसने कहा कि मेथड इंप्लीमेंट करना है, तो मैंने ओके करा। तो यहाँ पे इसने क्या गाइस क्या कर दिया, एक मुझे स्केलेटन, इसे क्या कहते हैं, स्केलेटन मेथड्स कहते हैं, जो ये इसने खुद क्या करें क्रिएट कर दिए। इससे क्या हुआ, मुझे स्टार्टिंग से लिखना नहीं पड़ा, इसने खुद ही जो है ना एक क्रिएट कर दिया। और यहाँ पे क्या करा इसने, क्रिएट कंस्ट्रक्टर मैचिंग सुपर, मैंने वो भी कर दिया, तो इसने एक वो भी बना दिया। अब आप देख सकते हो यहाँ पे कोई एरर नहीं आ रहा। तो गाइज ये काम आप दो तरीके से कर सकते हो, एक तो जैसे मैंने करा है अभी वैसे कर सकते हो आप, ठीक है। ये हम खुद भी लिख सकते थे, लेकिन हम मेहनत क्यों करें जब ये खुद कर सकता है, राइट। बेसिकली ये क्या है, बोन स्ट्रक्चर कहते हैं इसे। जो चीज ऑलरेडी प्री रिटर्न होती है फ्रेगमेंट पेजर अडेप्टर में, हमें उसे खुद नहीं करना होता, हम सिंपली उसे यूज कर सकते हैं। और इसका दूसरा तरीका एक और है गाइस, आप ऑल्ट एंटर क्लिक करके इस पे अगर आप दबाओगे तो भी ये बोन स्ट्रक्चर हमारा क्या हो जाएगा, आ जाएगा। अब इसमें हमें थोड़ी सी क्या करनी है, पहले थोड़ी सी चेंजेस करेंगे अपने हिसाब से और फिर आगे बढ़ेंगे। अब गाइस इसमें हमें क्या क्या देखना है बेसिकली, अब इसमें हमें दो डिसीजन लेना है गाइस। एक तो हमें ये देखना है कि जब हमारी क्या हो जीरो पोजीशन, पोजीशन कौन सी हो, तो कौन सी, एक तो हमारी नंबर ऑफ पेजेस फ्रेगमेंट्स कितने हैं हमें वो देने हैं, राइट। और एक हमें क्या देना है कि कौन सी जब जीरो वाली हमारी पोजीशन आए तो कौन सी फ्रेगमेंट आए, वन वाली पोजीशन आए तो कौन सी फ्रेगमेंट आए, टू एंड थ्री वाली कौन कौन सी पोजीशन आए, मतलब कौन सी पोजीशन आए तो कौन सी हमारी फ्रेगमेंट रन होनी चाहिए, राइट। तो अब इसमें ये वाला तो हमारा जो पब्लिक मेथड ये क्रिएट करा है इसने कैटेगरी अडेप्टर का, राइट, जो कंस्ट्रक्टर वो कराया है इसने क्रिएट। कंस्ट्रक्टर में हम कुछ चेंजेस नहीं करेंगे, सिंपल जो इसकी पोजीशन है सबसे पहले उसमें चेंजेस कर लेंगे कि क्या क्या चेंज करना है हमें, राइट। तो सबसे पहले मैं क्या दे दूंगा, F position double equals to किसके, जीरो के, क्योंकि गाइस हमें सबसे पहले किस पे कॉल करेगा, सबसे पहले आएगा जीरो पे, क्योंकि हमारी कितनी एक्टिविटीज हैं, सॉरी मैं बार बार गलत बोल रहा हूँ, कितनी फ्रेगमेंट्स है हमारी, चार फ्रेगमेंट है गाइस। तो हमें ऑलरेडी पता है, और मैंने आपको क्या बताया, इंडेक्सिंग हमेशा किससे स्टार्ट होती है, जीरो से स्टार्ट होती है और ना कि वन से। तो हम पोजीशन कहाँ से देना शुरू करेंगे, जीरो से थ्री तक। तो हमारी कितनी फ्रेगमेंट्स हैं, चार हैं। तो हमारे दो मेजर क्वेश्चन थे यहाँ पे कि एक तो हमारी फ्रेगमेंट्स कितनी है, चार, और कौन सी पोजीशन पे कौन सी फ्रेगमेंट क्या होगी, कॉल होगी, तो वो हम कर रहे हैं। तो यहाँ पे जैसे जीरो पोजीशन आई तो हम क्या करेंगे, रिटर्न न्यू कौन सी नंबर फ्रेगमेंट। तो गाइज ये हो गया कौन सा, यहाँ पे न्यू हमने क्या कर दिया, न्यू क्यों यूज करते हैं मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ, हम जावा में बहुत बार डिस्कस कर चुके हैं। और हमारी कौन सी फ्रेगमेंट कॉल हो रही है यहाँ पे, जीरो पे सबसे पहले पहली पोजीशन जैसे हम ऐप खोलेंगे कौन सी हमें कौन सी फ्रेगमेंट दिखेगी गाइस, वो दिखेगी नंबर्स एक्टिविटी की। फिर मैं एक और इफ लगा देता हूँ, अगर दूसरी पोजीशन पे हम फर्स्ट पोजीशन पे क्या ले लेंगे गाइस, फर्स्ट पोजीशन पे रिटर्न करवा देते हैं न्यू हमारी कैसे, एक सेकंड देख लेते हैं हमारा वो कैसा था। अच्छा फैमिली मेंबर्स थे इसके बाद, नंबर्स के बाद, तो हम कौन सी फैमिली फ्रेगमेंट बुला लेते हैं गाइस। तो फैमिली फ्रेगमेंट यहाँ पे आ गया। फिर इसके बाद एक और एफ लगा देते हैं, इसकी पोजीशन ले लेते हैं guys, position double equals to यहाँ पे क्या हो गया, टू हो गया। एंड यहाँ पे इसको रिटर्न करवा देते हैं, क्या रिटर्न होनी है यहाँ पे हमारी, इसके नीचे क्या थी, कलर्स थी, तो यहाँ पे कलर फ्रेगमेंट हमने कॉल करा ली। और इसके बाद कौन सी है गाइस हमारी, If position double equals to three, ये क्या है हमारी फाइनल पोजीशन है गाइस, क्योंकि मैंने आपको भी बताया इंडेक्स जीरो से स्टार्ट हुआ तो थ्री तक रन होगा। तो यहाँ पे मैंने लास्ट वो दे दी है, थोड़ा सा खूब बड़ा कर लेते हैं ताकि आप लोगों को सही से दिखे। Return new phrases fragment. Okay, तो यहाँ पे तो हो गया गाइस, यहाँ तक पूरा हमारा क्या हो गया, फिक्स हो गया कि क्या क्या चेंजेस होने हैं। और यहाँ पे जो हमारा नल है उसको क्या कर देंगे हम, डिलीट कर देंगे, क्योंकि हमारी कोई भी एम्प्टी वो नहीं है। और यहाँ पे रिटर्न गेट काउंट में मैंने आपको क्या बताया था कि टोटल नंबर क्या है हमारी जो फ्रेगमेंट्स है वो रिटर्न होगी। तो रिटर्न में यहाँ पे क्या हो जाएंगी, फोर हो जाएंगी गाइस, क्योंकि हमारी क्या है टोटल फोर ही फ्रेगमेंट्स हैं। तो हमने यहाँ पे सिंपल क्या दे दी, गेट काउंट दे दी फोर। और फ्रेगमेंट हमने पोजीशन एक बार चेक कर लेते हैं गाइस कि कुछ गलती तो नहीं हुई है इसमें हमारे। ओके गाइस, I think मैंने एक गलती कर दी यहाँ पे। एक मैं यहाँ पे इफ की जगह एल्स if देना ज़्यादा बेटर रहेगा। यहाँ पे एक एल्स if दे दिया, यहाँ पे एक एल्स if दे दिया, एंड यहाँ पे इफ की जगह सिंपल हम क्या दे दें, एक एल्स दे दें गाइस। तो यहाँ पे हमारी आई थिंक फंक्शनलिटी ज़्यादा बेटर रहेगी। एक बार कंट्रोल ए करके कंट्रोल ऑल्ट एल करके हमने इसे रिफॉर्मेट कर दिया। अगर खाली इफ इफ कंडीशन होती तो यहाँ पे एक एरर आ सकती थी गाइस, लॉजिकल एरर, जो अभी नहीं पता चलती हमें, लेकिन बाद में हमें क्या होती, हमें प्रॉब्लम कर देती वो। यहाँ पे एरर आ रही है गाइस हमारी एक, देख लेते हैं क्यों आ रही है। तो गाइस सिंपल मेरी यहाँ पे एरर इसलिए आ रही है क्योंकि मैं ये बात भूल गया कि मुझे लास्ट वाले उसमें एल्स हमारा ऑटोमेटिकली क्या रन कर देगा, अगर ये तीनों कंडीशन फॉल्स हो जाएंगी तो ऑलरेडी वो क्या कर देगा, फ्रेज एक्टिविटी रन कर देगा, इसमें कंडीशन देने की जरूरत नहीं है मुझे। तो यहाँ पे सब सही हो गया गाइज, इफ आ गया, इफ में रन हो गई, else if, else if and last else all obviously run होगी क्योंकि फिर थर्ड ही पोजीशन बचेगी। तो गाइज इसीलिए एक बार देख लेना चाहिए अपने कोड को, कभी कभी ज़्यादा ऑप्टिमाइजेशन हो जाता है, मतलब आप दोबारा देखोगे, रीथिंक करोगे अपने कोड के बारे में, तो होपफुली आपको कोई ना कोई नई चीज़ हमेशा दिखेगी जो ज़्यादा बेटर हो सकती है एक कोड में।